नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि फैमिली पेंशन के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। सरकार ने फैमिली पेंशनर को हर महीने सवा लाख रुपए देने का किया है बहुत बड़ा फैसला। सरकार का मानना है कि इस कदम से मृत कर्मचारियों के फैमिली मेंबर्स के लिए लाइफ टाइम का गुजारा करना बहुत आसान हो जाएगा, क्योंकि उन्हें सरकार की तरफ से वित्तीय सुरक्षा मिलेगी। तो दोस्तों, हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच सके। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। देश में जो लोग फैमिली पेंशन का फ़ायदा उठा रहे हैं उनके लिए सरकार की तरफ से बहुत अच्छी खुशखबरी आई है। जी हाँ, जहां पेंशन की लिमिट पैंतालीस हज़ार रुपये थी, वही सरकार ने बढ़ाकर ढाई गुना से भी ज़्यादा बढ़ा दी है, यानी कि अब आपको हर महीने सवा लाख रुपए मिलेंगे। दरअसल ये फैसला इसलिए लिया गया है क्योंकि सरकार का कहना है कि इस फैसले से मरने वाले कर्मचारियों की फैमिली मेंबर्स को लाइफ टाइम का गुजारा करने में कोई दिक्कत ना आए, जिसे वित्तीय सुरक्षा का फायदा मिलता रहे। दरअसल पहले फैमिली पेंशन वालों को हर महीने पैंतालीस हज़ार रुपये दिए जाते थे, लेकिन आगे से उन्हें सवा लाख रुपए की राशि दी जाएगी, यानी उन्हें ढाई गुना की बढ़ोतरी हुई है। इस पूरे मामले पर कई मंत्रालयों और विभागों से जुड़े हुए रेफरेंस के आधार पर पेश किया गया है। बता दें कि मंत्रालय की ओर से भी यह बयान में कहा गया है कि केंद्रीय सिविल सेवा नियम उन्नीस सौ बहत्तर के नियम चौवन के उपनियम के अधिनियम अगर पति पत्नी दोनों ही सरकारी कर्मचारी है तो इस नियम के प्रावधानों के अंडर आते हैं, तो दोनों ही डेथ होने पर उनके बच्चों की दो फैमिली पेंशनर पेंशन मिलेगी। फैमिली पेंशन पहले लोगों को पैंतालीस हज़ार रुपये से सत्ताईस हज़ार रुपये हर महीना मिला मिल सकती थी। देखा जाए तो छठे वेतन आयोग के तहत इस नब्बे हज़ार रुपये के अधिकतम भुगतान का पचास परसेंट और तीस परसेंट था, जिसे पहले जारी निर्देशों में कहा गया था कि ऐसे मामलों में दो फैमिली पेंशन की कुल मिलाकर राशि पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति महीने और सत्ताईस हज़ार रुपये प्रति महीने यानी पचास परसेंट और तीस परसेंट की दर से ज़्यादा नहीं होगी। यह दर छठे केंद्रीय वेतन आयोग की सिफारिश के मुताबिक नब्बे हज़ार रुपये की मैक्सिमम सैलरी के संदर्भ में तय की गई है। तो सातवें वेतन आयोग के बाद सरकारी नौकरी में पेमेंट को रिवाइज करके ढाई लाख रुपए प्रति महीना कर दिया गया है। तो ऐसे में सेंट्रल सिविल सर्विस नियम उन्नीस सौ बहत्तर के रूल चौवन में उपनियम के तहत भी राशि को संशोधित किया गया है। संशोधन के मुताबिक ढाई लाख रुपए का पचास परसेंट यानी सवा लाख रुपए और ढाई लाख रुपए का तीस परसेंट पिचहत्तर हज़ार रुपये कर दिया गया है। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।